Hello everyone, Namaste! आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी जर्नी प्रॉम न्यू देली टू कानिडा वाया मेक्सिको. तो ये जो वीडियो होने वाला है, ये है पार्ट वन प्रॉम न्यू देली टू मेक्सिको वाया आमस्टरडाम. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, तो प्लीज लाइक जरूर करेगा और सब्सक्राइब करेगा मेरे चैनल को और दूसरों तक इसे जरूर पहुँचाईएगा. तो सबसे पहले मैं सटार्ट करती हूँ न्यू देली से, देन उसकी बाद मैं आमस्टरडाम and third, जो मेरे पार्ट होगा इस व्लॉक का, इस वीडियो का, वो होगा मेक्सिको. सबसे पहले स्टार्ट होती है मेरी जरूर्नी फ्रॉम न्यू देली. so New Delhi में मैंने RT-PCR टेस्ट करवाया था और मुझे report मेरे mail में report आ गई थी within 6 hours although वो 24 hours का time period बताते हैं फिर मैंने print out निकाला उसका और जिस दिन मेरी flight थी मेरी flight थी 4th August KLM की थी and 3.35 AM की थी तो मैंने उसी दिन उसमें stamp भी लगवाया था तो जब भी आप RT-PCR टेस्ट करवा होगे airport से तो याद रखना एक तो QR code होता है आपकी report में and second thing वो stamp लगा कर देते हैं तो मेरी flight थी KLM की KLM के कुछ guidelines हैं जो rules हैं वो यह है कि उन्होंने bag का dimension दिया हुआ है although इसमें 2.23 kg के bag अलाओ है plus 12 kg का एक cabin bag भी allow है अब वो 12 kg का जो cabin bag है वो दो पार्ट में divide है एक laptop bag और दूसरा आपका छोटा सा suitcase और इन्होंने अपने bag के dimensions को mention किया हुआ है जब भी आप ticket book करोगे तो आपके mail में वो भी आ जाएगा और आप call करके भी उनसे पूच सकते हो तो कोशिश करना कि अपने bag का dimension उनके according ही हो और bag का weight जादा ना हो तो सबसे पहले जब मैं new Delhi airport पहुँची तो मैं सबसे first counter जो था वो था check-in luggage का जहां पर आप अपने luggage को weight करवाते हो और वो आपका luggage चला जाता है अब यहां पर आपको मिलेगा एक तो boarding pass वो जरूर याद रखना boarding pass में आपकी ticket new Delhi से Mexico तक की होगी second आपको मिलेगा एक quarantine declaration form उसमें आपको कुछ नहीं करना बहुत simple सा form है जर्फ name, date of birth and आपका signature and that's it इतने सी information फिल करनी और कुछ नहीं करना just a formality कि आप Amsterdam में layover कर रहे हो पर आप बहार नहीं निकल रहे हो next जो counter है next step जो है इसमें वो आता है immigration का अब immigration का नाम सुनकर तो बहुत सादा डर लगता है पर ऐसी कोई चीज नहीं है क्योंकि आप legal enter कर रहे हो आप legally किसी और country में जा रहे हो उनके साथ बहुत जादा टाइम स्पेंड कर रहे थे लाइक उनसे जादा कोईशनिंग हो रही थी पोर फाइफ एट मिनिट्स तक पर कुछ लोगों के साथ और कुछ बहुत ही जल्दी फ्री हो जा रहे थे लाइक वान और टू मिनिट्स के अंदर तो मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ मैरा जो मैं जब काउंटर पे गई इंबिग्रेशन पे उन्होंने मुझसे पासपोर्ट मांगा थेन उन्होंने मुझसे पूछा कि आप कहा जा रहे हो मैंने बता दिया मैं चैनला जा रही हूँ बाया मेक्सिको उन्होंने मुझसे Mexico की ticket मांगी then Mexico से Canada की ticket मांगी India से Mexico की नहीं मांगी उन्होंने मुझसे Mexico का hotel reservation मांगा and मेरे mask खटवाया मेरी photo click हुई that's it तो मैं one minute में free हो गई then next immigration के बाद आता है security check-in अब security check-in में India में हमें अपने jackets, jackets के pockets और अगर आपने कोई heavy shoes पहना हुआ है तो आपको वो भी खोलना पड़ता है ट्रे में रखना पड़ता है आपके बाग में जो gadgets है उनको भी निकालना पड़ता है तो आप अपने gadgets को जो भी electronic items है आपके battery, torch, phone, power bank, etc. मैं suggest करूंगी कि एक pittu bag में, kevin bag में ही रखना और उनको एक अलग से छोटा कोई pouch में उनको रख लेना तो आपके लिए easy होगा उसे निकाल कर रखना और बड़े शांती के साथ security check-in करवाना कोई जल्दबाजी मत करना क्योंकि अगर आपकी कोई चीज खो गई तो आप फिर खोई गई boarding pass अपने पास रखना क्योंकि जब आप security के अंदर जाओगे तो आपको अपना boarding pass दिखाना होगा और वो इस पर stamp लगाएंगे तो वो आप अपने पास ही रखना तो ये था immigration मेरा first check-in luggage, then immigration then security check-in अब next है हमारा Amsterdam मेरा layover था Amsterdam में 6 hours का, Amsterdam में कुछ नहीं था एक security check-in थी इंडिया से तोड़ी से differ थी क्योंकि वहाँ पर बैग में से सारे electronics नहीं निकलवाई उन्होंने उन्होंने सुर्फ जैकेट्स खुलवाई जैकेट के pocket में जो भी समान है उसे ट्रे में रखवाया उसके बाद अब बहुत सुन्दर है Amsterdam का airport उसे enjoy कर सकते हो वहाँ MacDee भी है आप coffee पी सकते हो so just either rest or enjoy and explore the airport of Amsterdam then उसके बाद आता है Mexico अब Mexico में जब मेरे actually जब मैंने flight book करी थी तो मेरे सबसे बड़ा डर था कि Mexico में मैंने काफी सारी incidents पढ़ लिये थे कि वहाँ पर Indians के साथ बहुत बुरा बढ़ताव हो रहा है बहुत बुरी तरह से उनको treat किया जा रहा है पर मैंने जब वहाँ observe किया ऐसा नहीं है so हुआ क्या जब मैं Mexico land करी मेरी flight जब मेक्सिको में land करी तो सबसे पहले हम immigration पे गए immigration में आपको अपना passport दिखाना है then आपको एक और चीज़ जब आप Amsterdam से मेक्सिको की flight में होगे जो की 11 घंटे की flight थी मेरी तो आपको दो forms मिलेंगे वो दो forms में एक है FMM और एक general queries है उस form में अपना नाम, hotel वगरा एक सेक्टरा लिखना है तो जब आप immigration पे जाओगे तो सबसे पहले passport दोगे और वो दो form दोगे अब इन दो form में से एक form immigration वाले रख लेंगे और दूसरे form में से जो की FMM form है उसमें से half part आपको वो return करेंगे तो वो half part को बड़े सम्हाल के अपने पास रखना अगर वो हो गया तो आपके 40 dollars अगे आपको देने पड़ेंगे 40 USD अब immigration में मैंने passport दे दिया वो दोनों forms दे दिये उन्होंने मुझ से ticket मांगी मेक्सिको से क्यानिडा की देन उन्होंने मेरा hotel reservation देखा and that's it कोई question नहीं किया मुझ से and उसके बाद आया luggage तो जो airport के बाहर जब आप निकलते हो तो airport के बाहर आप trolley नहीं ले जा सकते जब आप airport के बाहर निकलोगे तो आपको एक closed corridor दिखेगा जो कि बहुत बड़ा है उसमें international arrival international departure domestic arrival, domestic departure और कई सारे gate है gate number 1 to 10 gate number 10 पे आपको taxis मिलेंगी और वैसे तो कोई भी gate में आप बाहर चल जाओगे आपको taxi मिल ही जाएगी और अब आजाते हैं पहले बापे से अंदर एक बार कि सबसे पहले हो गया immigration luggage हमने लिपिक कर लिया ले लिया बेल्ट से and then उसके बाद आपका आता है custom अब custom में क्या था जो मैंने उस observe किया जिस दिन मैं Mexico land करी थी वहाँ पर custom checking के दो counters बने वे थे एक machine के थू normal, second physical custom checking हो रही थी जिसमें Indians मैं ये तो नहीं कहूंगे कि सारे Indians को कहा गया कि आप उस line में जाके खड़े हो जाओ पर वो randomly किसी भी Indian को बोल रहे थे कि because generally Indians ही जादा थे population में उनको बोला जा रहा था कि आप line पे खड़े हो जाएए और वहाँ physical checking हो रही थी back खोल कर देखा जा रहा था तो यहाँ मैं suggest करूंगे कि आप कोई भी ऐसी चीज ना लाएं जो बहुत expensive है और आपको उसके लिए पैसे पे करने पड़ जाएं जैसे jewelry हो गया, मसाले हो गये नमक वगरा, avoid कर सकते हैं मैं जब line में जाकर खड़ी हो रही थी तो custom officer ने मुझे पहले ही देख लिया था और उन्होंने मुझे कहा कि आप जा सकते हो पता नहीं क्यों मुझे कहा पर मेरे आगे और जो मेरे साथ और आसपास जो Indians आ रहे थे उनको उस line में खड़ा कर दिया गया था पर मुझे उन्होंने कहा आप चले जो मैं चली गई, तो जब बाहर आते हैं टॉली आप बाहर नहीं ले जा सकते हो आपको बाहर पॉर्टर्स की सर्विस मिलेगी पॉर्टर्स हैं जो युनिफॉर्म में होते हैं प्रॉपर और वो आपका लगेज कैरी कर सकते हैं अगर आप खुद नहीं करना चाहते आपको उन्हें टिप पे करना पड़ेगा according to the जितना लगेज है आपके पास और कितनी दूर आप जा रहे हो तो मैं ने पॉटर किया था क्योंकि मेरा जो होटल था वो एरपोर्ट के opposite side था और वो एरोग्रिज से connect था तो और मेरे पास जो bag था मैं उसे carry नहीं कर सकती थी वो trolley bag नहीं था कपड़े का bag था तो मैंने potter hire किया मैंने उनको tip दिया था 5 USD जो कि मुझे बहुत जादा लग रहा है maybe 3 और 4 USD में काम चल जाता तो यह आप याद रखिएगा कि आपको USD में उनको या Mexican pesos में आप पे कर सकते हो then आते हैं RT-PCR test RT-PCR test मैंने उस दिन नहीं कराया क्योंकि मेरा stay 3 nights का था तो मैंने next day morning 7 o'clock early morning मैं उड़ गई थी 6.30 के around और मैं 7 o'clock पे निकल गई थी क्योंकि बहुत पास था hotel aerobrit से connect था सरफ तो मैं निकल गई तो मैं जब वहां गई airport पे वापस तो मैंने पूरा airport अच्छे से घुमा और मैंने सारे labs के prices और उनके सब कुछ proper पता किया मैंने तो मुझे सबसे बेटर लगा AJ Labs जो की gate number 3 और 4 के बीच में है और वो corridor में है airport के gate के बाहर नहीं है road पे नहीं बना हुआ है कोई stall लगा के वो airport के अंदर है gate number 3 और 4 के बीच में है AJ Labs तो मैंने वहां पर टेस्ट करवाया अपना 7 o'clock पे मैं होटल से निकली थी और मैंने 7.20, 25 तक मैंने टेस्ट करवाया अपना और मेरी report 5 o'clock evening आ गई थी mail आ गया था mail का print out उन्होंने का था वो खुद निकाल के देंगे pass में था मैं गुमते वे चली गई और जाकर मैंने उनसे print out लिया और उन्होंने उसमें एक stamp लगा दिया और वो stamp नहीं अच्छली उनके lab का नाम का कुछ था तो वो लगा के मुझे दे दिया in fact मेरा form भी उन्होंने खुद ही पिल किया तो मेरे लगे थे 110 USD अब बात करते हैं hotel की मैंने किया है Camino Real Aeroportico basic hotel है expensive है उतनी facilities नहीं है जितना इनका charge इन्होंने लिया but the best thing airport के बहुत पास है walking है अब अराम से आपको coffee coffee पीनी है आप जा सकते हो पर facilities अच्छी नहीं है it's just काम चलाने वाली बात है मेरे hotel stay में breakfast included है पर हाँ एक बात कहूंगी इस hotel से view बहुत अच्छा आता है और यहां से पूरा airport देखता है पूरी landing take off सब कुछ visible है तो यह चीज बहुत अच्छी है यहां से view बहुत अच्छा है तो यह hotel के लिए plus point है बाकी hotel बहुत expensive है जितना expensive है उतना यह facility प्रोवाइड नहीं कर रहा आपको hotel के room में clock नहीं मिलेगा आपको kettle नहीं मिलेगा microwave नहीं मिलेगा तो यह facilities lack कर रही है जो की बहुत necessary है second thing Mexico में जब आप आ रहे हो तो यहां language barrier बहुत जादा है बहुत ही कम लोगों को proper English आती है हलाकी आप उन्हें वो समझ जाते है पर आप उनका नहीं समझ पाते तो सबसे best है offline language translator अपने phone में download कर लेना बहुत help करेगा मेरे को बहुत help किया है मैंने उस translator के थुरू अपनी सारी questions, queries पूरी proper पूछी है लोगों से हाँ, Mexicans are very helpful वो आपकी language को नहीं समझते पर वो आपकी help करना चाहते है तो मैं यह तो नहीं कह सकती कि proper safe है या नहीं क्योंकि मैंने तो सरफ एयरपोर्ट के आसपास का एरिया ही गूमा है और देखा है पर जितना मैंने देखा है they are healthful अगर आप vegetarian हो तो आपके लिए खाने की बड़ी problem होने वाले है मेक्सिको में क्योंकि यहाँ vegetarian food तो मुझे hotel में भी नहीं मिला मेरे breakfast में और मैंने kellogg's और दूध और fruits and juice fruits खाय और juice पिया तो इसलिए मैंने अपने साथ कैरी किये थे हल्दी राम के packets आप भी अपने साथ हल्दी राम के packets कर सकते हो इन्हें कुछ नहीं करना होता इन्हें आपको सिर्फ गरम पानी बॉयल वाटर में आपको एक्स्ट्रा यहां पर कुछ पे नहीं करना पड़ेगा नेक्स्ट पार्ट में मैं कवर करूंगी मेक्सिको से क्यानिडा तक की जर्नी के बारे में अगर आपको मेरा यह ब्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करेगा मेरे चैनल को नमस्ते